हेलो व्हाट्सअप दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर मैं सिद्धार्थ आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में career Bhai में। दोस्तों आज हम यहां पर बात करने वाले हैं कि call center के अंदर आपको सैलरीज कितनी मिलती है। तो एक एकदम बेसिक सैलरी से लेकर के हाईएस्ट सैलरी तक हम जाने वाले हैं और देखेंगे कि, अ, कौन से कौन से पोस्ट हैं और उनको कितनी कितनी सैलरी, अ, यहाँ पर दी जाती है। और ये वीडियो बनाने का मेरा मकसद ही यही है कि हमेशा ये कहा जाता है कि call center के अंदर जो है वो आप एक शुरुआत के तौर पर ही काम करते हैं, यहाँ पर आप, अ, ज़्यादा आगे नहीं बढ़ सकते हैं, बहुत बढ़िया सैलरी नहीं मिल सकती है। तो एक्चुअल में यहाँ पर पिक्चर क्या है ये आपके सामने रखने के लिए ही ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। इसकी एक लिस्ट मैंने बनाई हुई है और एक पूरी लिस्ट जो है वो मैं, अ, जो पोजीशन होती है उनके हिसाब से पढ़ने वाला हूँ। उसके अंदर कुछ पोजीशंस को ज़्यादा सैलरी है, कुछ पोजीशंस को कम सैलरी है, लेकिन आपको अंदाज़ा ज़रूर लग जाएगा कि क्या एक रेंज होती है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले ही एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि ये जो सैलरीज मैं आपको बता रहा हूं ये, अ, यहाँ पर जो है वो हम कह सकते हैं कि फॉर रेफरेंस है। कंपनी टू कंपनी इसमें 19-20 का फ़र्क हो सकता है। ज़्यादातर कंपनी इंडस्ट्री स्टैंडर्ड्स के अनुसार चलती हैं, लेकिन कुछ कंपनियां ऐसी होती हैं जो कि थोड़ा सा हायर पे करके जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा टैलेंट को एक्वायर करना चाहती है। तो ये कंपनी टू कंपनी हल्का फुल्का चेंज हो सकता है, लेकिन ऑन एन एवरेज कितनी मिलती है तो शुरुआती सैलरी जो है, जो सबसे न्यूनतम सैलरी है वो यहाँ पर आठ हज़ार पाँच सौ पचास रुपये की मिलती है, जो कि पोजीशन होती है सोर्सिंग असिस्टेंट की। तो उनके लिए आठ हज़ार पाँच सौ पचास रुपये की तक की सैलरी जो है वो ऑफर की जाती है। अब हम रेगुलर जो सारे पोस्ट हैं उनकी सैलरी वन बाय वन जो है वो आपको मैं बताता चलता हूँ। अब लोएस्ट तो हमने खैर जान लिया है। अगर कॉल सेंटर रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर काम करते हैं तो शुरुआती सैलरी ग्यारह हज़ार नौ सौ रुपये की रहती है। कॉल सेंटर शेड्यूलर की तरह काम करते हैं तो तेरह हज़ार आठ सौ रुपये की सैलरी मिलती है। कॉल सेंटर शेड्यूलिंग मैनेजर की तरह आप काम करते हैं, उस पोस्ट पे काम करते हैं तो बीस हज़ार रुपये की सैलरी प्रति माह मिलती है। ये सारी सैलरी जो है वो प्रति माह की मैं बता रहा हूँ, प्रति वर्ष की नहीं। कॉल सेंटर सुपरवाइज़र की तरह काम करते हैं तो सोलह हज़ार छः सौ रुपये, अ, पा सकते हैं। कॉल सेंटर में अगर टीम लीडर की तरह काम करते हैं तो बीस हज़ार चार सौ रुपये तक की सैलरी ऑफर की जाती है। क्लाइंट एंगेजमेंट स्पेशलिस्ट की तरह काम करते हैं तो तेईस हज़ार तीन सौ रुपये की सैलरी मिलती है। क्लाइंट एग्जीक्यूटिव के तौर पर काम करते हैं तो छो-, सोलह हज़ार छः सौ रुपये तक की सैलरी मिलती है। क्लाइंट लाइसेंस ऑफिसर की तरह काम करते हैं तो ग्यारह हज़ार चार सौ रुपये तक की सैलरी दी जाती है। और अब तक की जो लिस्ट मैं पढ़ रहा हूँ उसमें से सबसे ज़्यादा सैलरी, अ, अब तक की जो है वो मैं आपको बता रहा हूँ। आगे भी कई सारी पोस्ट हैं, लेकिन अगर आप क्लाइंट्स रिलेशन मैनेजर की तरह काम कर रहे हैं, उस पोस्ट पे काम कर रहे हैं तो आपको बयालीस हज़ार आठ सौ रुपये तक की सैलरी ऑफर की जाती है, यानी कि forty two thousand eight hundred rupees की सैलरी।
इसके बाद क्लाइंट सर्विस एनालिस्ट तो चौबीस हज़ार सात सौ रुपये तक की सैलरी ऑफर की जाती है। क्लाइंट सर्विस रिप्रेजेंटेटिव की सैलरी जो है वो ग्यारह हज़ार नौ सौ रुपये की ऑफर की जाती है। क्लाइंट स्ट्रेटजी स्पेशलिस्ट पच्चीस हज़ार दो सौ, कॉन्ट्रैक्ट स्पेशलिस्ट उन्नीस हज़ार पाँच सौ, कस्टमर केयर रिप्रेजेंटेटिव ग्यारह हज़ार नौ सौ, कस्टमर एक्सपीरियंस एनालिस्ट पंद्रह हज़ार रुपये, कस्टमर एक्सपीरियंस मैनेजर के तौर पर काम करते हैं तो सेम बयालीस हज़ार आठ सौ, forty two thousand eight hundred rupees, customer service specialist छब्बीस हज़ार छः सौ, कस्टमर फुलफिलमेंट स्पेशलिस्ट की तरह काम करते हैं तो चौबीस हज़ार दो सौ रुपये तक की सैलरी ऑफर की जाती है। कस्टमर इनसाइट एनालिस्ट पच्चीस हज़ार चार सौ रुपये, कस्टमर प्रॉब्लम सॉल्वर और कस्टमर सर्विस एडवाइज़र, ये दोनों ही बहुत ही करीबी पोस्ट हैं तो इनके लिए सैलरी भी बिल्कुल सेम ऑफर की जाती है जो कि है छब्बीस हज़ार एक सौ रुपये की। कस्टमर सर्विस एसोसिएट ग्यारह हज़ार नौ सौ रुपये, कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ रुपये, कस्टमर सर्विस सुपरवाइजर अठारह हज़ार पाँच सौ, कस्टमर सर्विस टीम लीडर छब्बीस हज़ार छः सौ, कस्टमर सर्विस ट्रेनर इक्कीस हज़ार नौ सौ, कस्टमर सक्सेस मैनेजर उनतालीस हज़ार नौ सौ यानी कि thirty nine thousand nine hundred rupees, guest service agent नौ हज़ार पाँच सौ, Inbound सेल्स रिप्रेजेंटेटिव की तरह काम करते हैं तो ग्यारह हज़ार नौ सौ रुपये तक की सैलरी ऑफर की जाती है। इंटरनेट बैंकिंग सुपरवाइजर अड़तीस हज़ार रुपये, लॉजिस्टिक कोऑर्डिनेटर तेरह हज़ार तीन सौ रुपये, ऑपरेशन सपोर्ट मैनेजर पैंतीस हज़ार छः सौ रुपये, रियल टाइम एनालिस्ट तेईस हज़ार आठ सौ रुपये। और अब ये जो है कॉल सेंटर के अंदर अलग-अलग जो पोजीशंस होती है वो भी मैं इसके अंदर कवर ही कर रहा हूँ। केवल जो कॉल सेंटर में एक्चुअल कॉल रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं उनसे भी परे जाकर के जो ऊपर की भी पोजीशंस होती है उनको भी हम यहाँ पर अब कवर कर रहे हैं। तो बात हमने की रियल टाइम एनालिस्ट की, जो कि तेईस हज़ार आठ सौ रुपये की सैलरी ऑफर की जाती है। रीजनल अकाउंट मैनेजर उनतालीस हज़ार नौ सौ रुपये, thirty nine thousand nine hundred rupees. Service delivery manager चालीस हज़ार चार सौ रुपये, सर्विस राइटर नौ हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये। और फिर सोर्सिंग एजेंट जिनकी सैलरी मैंने पहले बताई, जो कि सबसे स्टार्टिंग सैलरी होती है eight thousand five hundred and fifty rupees. Telephone operator नौ हज़ार तीस रुपये, वेंडर एडमिनिस्ट्रेशन स्पेशलिस्ट पंद्रह हज़ार दो सौ रुपये और वर्कफोर्स मैनेजर पच्चीस हज़ार दो सौ रुपये। तो ये कुछ पोजीशंस हैं जो कि जनरली कॉल सेंटर्स के अंदर वगैरह जो है वो ज़्यादातर करके होती हैं। और इन पोजीशंस पर अगर आप काम करते हैं तो आपको एक ऑन एन एवरेज सैलरी कितनी मिल सकती है ये मैंने आपको खैर बता दिया है। और जो चीज़ मैंने वीडियो की शुरुआत में कही थी वो मैं अभी भी रिपीट करना चाहूँगा कि ये जो है वो एवरेज और आपको अंदाज़ा आने के लिए बताई गई सैलरीज़ हैं। कंपनी टू कंपनी इसके अंदर थोड़ा बहुत डिफरेंस आ सकता है। कुछ ऐसे एरियाज़ में अगर कंपनी है जो कि मेट्रो सिटीज़ में नहीं है, जो कि छोटे टाउन्स के अंदर है, तो हो सकता है कि इस सैलरी में थोड़ी सी गिरावट आ जाए। या कोई कंपनी अगर मेट्रो सिटीज़ में ऑपरेट कर रही है जैसे कि दिल्ली, मुंबई, पुणे या बैंगलोर, चेन्नई, तो ऐसे सिटीज़ में अगर ऑपरेट कर रहे हैं तो हो सकता है कि इसके अंदर थोड़ा सा इजाफा भी हो सकता है। तो ये थोड़ा सा जो है वो कंपनी टू कंपनी डिफर करता है। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, काम का लगा होगा। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। कुछ सवाल है आपके तो नीचे कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हैं।